हावरुफिक्स वान प्लस फाइफ टी मेसेच नॉटिफिकेशन और प्रॉब्लम सॉलुशन नमस्का डोस्तों सो आगर है अब सभी का तिकराच यूटूब चैनल पर तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप जो है अपने वान प्लास के डिवा हो रहा है नॉटिफिकेशन शो नहीं हो रहा है पॉप आप नहीं दिखा दे रहा है फ्लोटिंग नहीं आ रहा है या फिर किसी भी तरह के का मेसेच नॉटिफिक्शन प्रॉलम हो सकते मेसेच नॉटिफिक्शन साउंड प्रॉलम हो सकते तो आप इस वीडियो को देखे सार भी प्रॉब्लिम के रीगार्डिंग पर आप हमें ट्वीटर पर फॉलो करके मेसेज़ कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले आपको जाना है प्लेष्ट और उसके बार आपको यहां पे सर्च कर देना है मैसेच उसके लाद आपको यह नोटीफिकेशन उसके वाद see all apps and then a person search करना आपका message app तो नीचे के तरफ जाएए और open किजिए उसके बाद storage पर क्लिक करके आपको क्या करना है clear storage पर क्लिक करना है okay कर देना उसके बार बेक करना है बेक करने के बाद दोस्तों permission पर जाए सारे permission को allow करें सारे permission allow करने के बाद आप device को restart करें एंडेंट चेकाउट करके देखें दोस्तों आपका प्रॉब्लेम सॉल्फ हो जाएगा ठीक है तो इस तरीके से दोस्तों आप अपने प्रॉब्लेम को फीक्स कर सकते हैं अभी दोस्तों यहाँ पर यह तो हो गया कुछ सॉलुशन्स अभी नौटिफिकेशन के रिलेटेट भ करनाूगा